नो कॉन्फिडेंस के ऊपर वो तमाम जो संसद सदस्य हैं वो सदन के अंदर बोलेंगे, उसके बाद आएगा बब्बर शेर का नंबर, और जब प्रधानमंत्री बोलेंगे तो मुझे लगता है Rahul Gandhi के बाद आंख मारने और जो है गले लगने के अलावा, जैसे पिछली बार उन्होंने किया था, उसके अलावा उनके पास कुछ बचा नहीं है। और जब Modi जी के जब Modi जी सदन के अंदर बोलेंगे तो मुझे लगता है इमीडिएटली Rahul Gandhi को एक वेकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। अब या वो नानी के घर जा सकते हैं या वो थाईलैंड जा सकते हैं, जहां वो हमेशा जाते आए हैं। जो Rahul Gandhi के चरण चाटू पत्रकार हैं, उन लोगों ने, मैंने देखा कि बहुत सारे मेन स्ट्रीम मीडिया वाले बेरोजगार पत्रकार जो आजकल यूट्यूबर बने फिर रहे हैं, उन्होंने तो बाकायदा news छाप दिया है कि Rahul Gandhi ने आग उठा दी, Rahul Gandhi ने पानी पानी कर दिया। अरे भाई, Rahul Gandhi को बोल तो देने दो। और जो रही बात कि नो कॉन्फिडेंसमोशन, उसका ट्रेलर अमित भाई शाह ने कल राज्यसभा में दिखा दिया, उससे पहले Lok Sabha में दिखा दिया कि ये बिल कैसे औंधे मुंह गिरा है। अब आप इससे अंदाज़ा लगा सकती हैं कि नो कॉन्फिडेंस का क्या होने वाला है। तो जब से राहुल बाबा जो है दो हज़ार चौदह के बाद से वो चुनाव हारने के वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाए जा रहे हैं, तब से दीन दिहाड़ी मजदूर जो उनके फेवर में लिखने का जो है मजदूरी करते हैं, वो two point three, three point zero, पता नहीं क्या कहना क्या क्या लिख रहे हैं बेचारे। उस राहुल बाबा को जो है लॉन्च पे लॉन्च किए जा रहे हैं, पर एक राहुल बाबा है कि लॉन्च होने का नाम नहीं लेते। कांग्रेस ने एक का ट्विटर के ऊपर एक फोटो जारी किया है जिसमें Rahul Gandhi जो है बुलडोजर के आगे खड़े हैं। तो इससे क्या संदेश देना चाहते हैं कि आप मेवात के दंगाइयों के साथ खड़े हैं?
Lok Sabha में नो कॉन्फिडेंसमोशन को लेकर कांग्रेस के सांसद गौरव गोगोई ने चर्चा की, जिसके बाद ये कहा जा रहा है कि bhartiya janta party के खिलाफ जो है वो सरकार यानी कि केंद्र सरकार के खिलाफ ये नो कॉन्फिडेंसमोशन लाया गया है, जिससे ये कहा जा रहा है कि पहले Rahul Gandhi शुरुआत करने वाले थे, वहीं कहा जा रहा है कि दो हज़ार चौबीस के चुनावों को देखते हुए नो कॉन्फिडेंसमोशन हो या फिर Manipur का मुद्दा उठाया जा रहा है। आपको क्या लग रहा है इस पूरे मसले पर जिस तरीके से हर रोज बहसबाजी हो रही है Lok Sabha और राज्यसभा में?
देखिए, इस नो कॉन्फिडेंसमोशन का एक ही जवाब है कि केंद्र सरकार के कॉन्फिडेंस को देख के कहीं ना कहीं Rahul Gandhi और उनके सिपह सालारों को जो है मोशन आने शुरू हो गए हैं। मैं इसकी बानगी बताता हूँ। जो Rahul Gandhi के चरण चाटू पत्रकार हैं, उन लोगों ने, मैंने देखा कि बहुत सारे मेन स्ट्रीम मीडिया वाले बेरोजगार पत्रकार जो आजकल यूट्यूबर बने फिर रहे हैं, उन्होंने तो बाकायदा news छाप दिया है कि Rahul Gandhi ने आग उठा दी, Rahul Gandhi ने पानी पानी कर दिया। अरे भाई, Rahul Gandhi को बोल तो देने दो। एक वो मोजो वाली आंटी हैं, उन्होंने बहुत बड़ा इंटरव्यू छापा है, एक पुण्य प्रसून वाजपेयी हैं, एक अजीत अंजुम है, उन सारे लोगों ने जो है ये टू बी एच के वाले जो पत्रकार हैं, इन लोगों ने आप जाके देखें इनके यूट्यूब चैनल पे, अभी Rahul Gandhi के बोलने से पहले उन्होंने माहौल बनाना शुरू कर दिया है। तो आज आपको पता लग गया होगा कि देश के अंदर चीन से पैसा खाकर देश के अंदर एक नैरेटिव गढ़ने वाले जो पत्रकार हैं उनके बारे में एक्सपोजर कितनी तेज़ी से चल रहा है। और जो रही बात कि नो कॉन्फिडेंस मोशन, उसका ट्रेलर अमित भाई शाह ने कल राज्यसभा में दिखा दिया, उससे पहले Lok Sabha में दिखा दिया कि ये बिल कैसे औंधे मुंह गिरा है। अब आप इससे अंदाज़ा लगा सकती हैं कि नो कॉन्फिडेंस का क्या होने वाला है। जब देश का प्रधानमंत्री कॉन्फिडेंस में हो, जब देश की एक सौ चालीस करोड़ जन, जनता उसके कॉन्फिडेंस के साथ कॉन्फिडेंस में ताल मिलाकर चल रही हो, तो ये इन लोगों को तो बहाना चाहिए टाइम पास करने के लिए जी, जैसे छोटे बच्चे नहीं होते कि चलो समय बिताने के लिए करना है कुछ काम, तो राहुल बाबा अभी अभी जो है उनके आ, उनके सदस्यता पुनर्बहाली हुई है, तो Rahul Gandhi को जोश भरने के लिए अभी मैंने देखा कि वो दीन दहाड़ी मजदूर जो कभी Rahul Gandhi टू पॉइंट ज़ीरो लिखते थे, आज वो Rahul Gandhi थ्री पॉइंट ज़ीरो लिख रहे हैं, जैसे कि इसरो के जो है लॉन्चिंग साइट से कोई तीसरा उपग्रह लॉन्च हो रहा हो। तो जब से राहुल बाबा जो है दो हज़ार चौदह के बाद से वो चुनाव हारने के वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाए जा रहे हैं, तब से दीन दिहाड़ी मजदूर जो उनके फेवर में लिखने का जो है मजदूरी करते हैं, वो two point three, three point zero पता नहीं क्या क्या ना क्या क्या लिख रहे हैं बेचारे। उस राहुल बाबा को जो है लॉन्च पे लॉन्च किए जा रहे हैं, पर एक राहुल बाबा है कि लॉन्च होने का नाम नहीं लेते। तो देश की जनता को भी पता है कि देश की राजनीति और देश का गवर्नेंस किसके हाथों में सुरक्षित है, और ये पिछले नौ सालों से प्रमाणित होता आया है। और जो सत्य है उसको सच सच को कोई आंच नहीं है। हाँ, अभी bhartiya janta party ने पंद्रह वक्ताओं की लिस्ट आज जारी करी है और जो है नो कॉन्फिडेंस के ऊपर वो तमाम जो संसद सदस्य हैं वो सदन के अंदर बोलेंगे, उसके बाद आएगा बब्बर शेर का नंबर। और जब प्रधानमंत्री बोलेंगे तो मुझे लगता है Rahul Gandhi के बाद आंख मारने और जो है गले लगने के अलावा, जैसे पिछली बार उन्होंने किया था, उसके अलावा उनके पास कुछ बचा नहीं है। और जब Modi जी के जब Modi जी सदन के अंदर बोलेंगे तो मुझे लगता है इमीडिएटली Rahul Gandhi को एक वैकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। अब या वो नानी के घर जा सकते हैं या वो थाईलैंड जा सकते हैं, जहां वो हमेशा जाते आए हैं।
और इसी अविश्वास प्रस्ताव को लेकर कांग्रेस के तमाम नेता ये कह रहे हैं कि Manipur के मामले को लेकर प्रधानमंत्री Narendra Modi मौन व्रत पर बैठे हैं और इसीलिए हमें नो कॉन्फिडेंस मोशन यानी कि ये अविश्वास प्रस्ताव लाना पड़ा है कि प्रधानमंत्री कुछ बोले।
देखिए, मॉनसून सत्र शुरू होते वक्त प्रधानमंत्री Modi जी ने Manipur के ऊपर जो है Manipur की हिंसा के ऊपर उन्होंने अपना वक्तव्य दिया था और निश्चित रूप से जो Manipur के अंदर हो रहा है वो बहुत दुखद है। और प्रधानमंत्री जी ने स्वयं कहा कि ऐसी घटनाओं से जो है पूरे देश का जो है सर शर्मसार होता है। पर इन इन तमाम सो कॉल्ड विपक्षियों की मानवता देखिए या और इनकी हिपोक्रेसी देखिए। आज राजस्थान के अंदर हर दूसरे दिन एक बच्ची का बलात्कार हो रहा है, उनके साथ अट्रॉसिटीज हो रही हैं। बंगाल के अंदर जो है राजनीतिक हिंसा हो रही है, वहां पर ये कुछ नहीं बोलेंगे, वहां पर ये गांधी जी के तीन बंदर बन के आंख मुंह नाक सब बंद कर लेंगे, पर इनको सिर्फ Manipur दिखता है। अब Manipur के अंदर जो हो रहा है, Manipur के अंदर केंद्र की एजेंसियां काम कर रही हैं, सेना लगाई गई है, वहां तमाम चीजें हो रही हैं। Amit shah जी ने तो खुला बोला, कल भी राज्यसभा के अंदर बोला, आइए ग्यारह तारीख को करते हैं।
इसके ऊपर चर्चा करते हैं तो विपक्ष क्या करता है, पूरे के पूरे सदन में से वॉकआउट कर जाता है, सदन के अंदर जो है अराजकता का माहौल पैदा करता है, पर चर्चा नहीं करता। और ये सोचते हैं, जैसे अरविंद केजरीवाल को एक आदत है, जब जब उनको प्रधानमंत्री Modi को गाली देने का मन करता है तो वो जो है विधानसभा का एक आधे दिन का सत्र बुलाते हैं, प्रधानमंत्री को गाली देते हैं, अपनी कुंठा समाप्त करते हैं, उसके बाद चले जाते हैं। तो आज कहीं ना कहीं विपक्षी लोग भी यही कर रहे हैं कि उनकी कुंठा इतनी भर गई है कि उनको किसी ना किसी वजह से जो है एक इसको एंगल देना है, तो वो जो है इस प्रकार के जो है अविश्वास पत्र। अब आप बताइए, ये अविश्वास सत्र लाके, नो कॉन्फिडेंस मोशन लाके ये करेंगे, हासिल क्या करना चाहते हैं? प्रधानमंत्री तो शुरू से बोल रहे हैं, गृह मंत्री बोल रहे हैं, देश के तमाम मंत्रीगण बोल रहे हैं, पर इनको सिर्फ और सिर्फ चर्चा नहीं करनी, इनको ड्रामा करना है। आज बताइए, प्रियंका वाड्रा लड़की हूं लड़ सकती हूं, जब गैर भाजपाई राज्यों में तो बड़ी जल्दी प्रियंका वाड्रा की गाड़ी पहुंच जाती है। आज राजस्थान के अंदर रोज दैनिक के हिसाब से जो है वहां महिलाओं के ऊपर, बच्चियों के ऊपर जो है क्रूरता हो रही है, जघन्य अपराध हो रहे हैं, बलात्कार जैसे विभत्स कांड हो रहे हैं, वहां पर जो है आ, क्यों नहीं बोलती? परंतु वहां का मुख्यमंत्री क्या बोलता है, आ, उन उनकी संवेदनहीनता देखिए, वहां का मुख्यमंत्री कहता है कि आधे से ज्यादा जो है केस जो है फर्जी हैं। वहां का जो है इन्हीं का कांग्रेस का एक नेता है, वो बोलता है कि जी राजस्थान तो मर्दों का प्रदेश है, यहां नहीं होगा तो कहां होगा। कांग्रेस की विधायक हैं दिव्या मदेरना, वो बोलती हैं कि जो है एक मंत्री का बेटा जो रेप के आरोपों में खुला घूम रहा है, उसके ऊपर जो है अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई। आप सोचिए, उन्हीं के विधानसभा के अंदर, राजस्थान की विधानसभा के अंदर उनका एक सिटिंग मिनिस्टर बोलता है कि जी हम Manipur की बात बाद में कर लेंगे, पहले अपने प्रदेश की बात कर लेते हैं, यहाँ महिलाओं का चौबीस घंटे के अंदर उस मंत्री को बर्खास्त कर दिया जाता है और अगले दिन उसके घर में पुलिस बिठा दी जाती है, पोक्सो के तहत उसके ऊपर केस बुक करने की तैयारियां हो जाती हैं।
फिर भी शर्मा जी, अगर हम बात करें दो हज़ार चौबीस के चुनावों को लेकर तो विपक्षी पार्टियां दो हज़ार चौबीस के चुनावों पर भी बात कर रही हैं और कह रही हैं कि ये दो अगर बात करें चाहे फिर वो Manipur हो या तमाम मसलों पर Modi सरकार चुप रहेगी तो दो हज़ार चौबीस में हार का सामना करना पड़ेगा, इस तरीके के बयान दे रही हैं।
आप आप ये ऐसा ऐसा बेमेल गठबंधन है। एक तरफ तो जो है कांग्रेस का शीर्ष नेतृत्व जो है अरविंद केजरीवाल के समर्थन में जो है इस कदर पगलाया हुआ है कि बेचारे मनमोहन सिंह जी तक को उन्होंने सदन के अंदर जो है व्हील चेयर में बिठा के, जिस मनमोहन सिंह को यही अरविंद केजरीवाल पानी पी पी के गाली देते थे। मैं तो ये जानना चाहता हूं, जब कांग्रेस के नेतृत्व को पता है कि ये बिल जाके वहां धराशायी हो जाना है, उस बेचारे मनमोहन सिंह की क्या गलती थी कि उनको जो है आज इस स्थिति में वहां पे जो जो है इतने देर तक जो है उनको बिठाना पड़ा। दूसरी तरफ कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हैं संदीप दीक्षित, वो कहानी सुनाते हैं कि जी जंगल में एक शेर होता है, वहां पे और पशु भी होते हैं, लोमड़ी भी होते हैं, और कहते हैं कि अरविंद केजरीवाल तो उस लोमड़ी से भी गया गुजरा है, कह रहे हैं अरविंद के लोमड़ी तो फिर भी अच्छी है। इस प्रकार के बयानात कांग्रेस के नेता दे रहे हैं। और एक कांग्रेस का टॉप लीडरशिप है जो अरविंद केजरीवाल को I don't know कि क्या मोहब्बत हो गई है, और मुझे लगता है कि वो जो Rahul Gandhi की मोहब्बत की दुकान है उसका पहला प्रयोग कहीं ना कहीं अरविंद केजरीवाल के रूप में मैं, मैं देखता हूँ। मोहब्बत की दुकान तो ये लोग क्या कर रहे हैं आपने देखा, देश के अंदर देखा, पूरे देश में क्या कर रहे हैं और किस प्रकार से। अभी मजे की बात देखिए, मोहब्बत की दुकान जब जिक्र हो ही गया तो कांग्रेस ने एक का ट्विटर के ऊपर एक फोटो जारी किया है जिसमें Rahul Gandhi जो है बुलडोजर के आगे खड़े हैं। तो इससे क्या संदेश देना चाहते हैं कि आप मेवात के दंगाइयों के साथ खड़े हैं। तो इस प्रकार की अपीजमेंट की जो राजनीति कांग्रेस करती आई है और इनके दोहरे चरित्र को देश जो है छह दशकों से अधिक से देख रहा है और देश की जनता के माइंड में बहुत क्लियर है। देखिए, ना Rahul Gandhi को क्लियर है ना सोनिया गांधी को क्लियर है। आज निशिकांत दुबे ने बोला कि जो है क्या सोनिया गांधी जी के दो काम हैं, उन्होंने जो है अपने एक तो बेटे को सेट करना है और दामाद को भेंट करना है। बहुत सुंदर बात कही और इसी के चक्कर में कांग्रेस बर्बाद हुई जा रही है। परंतु देश की जनता के मन में क्लैरिटी है कि दस साल इस देश के दे, देश की जनता ने Narendra Modi जी के नेतृत्व में एक शानदार सरकार देखी है जिसने हर तबके पर एक्सीलेंट काम किया है और देश की जनता दोबारा दो हज़ार चौबीस में उनको सत्तासीन करने जा रही है और Rahul Gandhi को अभी भी पीएम इन वेटिंग बने रहना पड़ेगा। अब पता नहीं ये कब तक चलेगा। बेचारे Rahul Gandhi, मुझे तो लगता है एक बार उनको भी बागेश्वर वाले बाबा जी के पास जाके अपनी पर्ची लगवा लेनी चाहिए। जब उनके बहुत अच्छे सिपह सलार, उनके दाएं हाथ बाएं हाथ कमलनाथ और नकुलनाथ अपने छिंदवाड़ा में जो है बाबा की कथा करवा रहे हैं, तो एक बार जाके Rahul Gandhi भी अपनी पर्ची बनवा लें तो शायद उनको पता लग जाए कि उनकी कृपा कहाँ से आनी शुरू होगी।